हलो एवरिवन वेलकम ओनलाइन स्टेडी आई कुजी के दोस्तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाला है बहुत द्रम से समदित मैटपॉन 30 प्रश्ण दोस्तो जितने भी प्रश्ण लिए है सारे प्रश्ण सेलेक्टेड और इंपोर्टेंट लिए अगर आप किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहे है तो यह वीडियो आपके लिए कापी यूसपल होने वाला है तो चलिए देखते हैं फर्स्ट कुशन फर्स्ट कुशन है बहुत एसिया की रोसनी यानि दा लाइट आप एसिया का जाता है नेक्ट कुशन है गोतम बुद्ध का जन्म का हुआ था कई बार एक्जाम ये प्रश्ण पूचा गया है तो इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम के लिए तो दोस्तो गोतम बुद्ध का जन्म है यह हुआ था हुआ था उसका सही आंसर हो जायेगा option number b. Saakya शत्रे कुल में हुआ था。 बुद का जन्ञ? Next Question ने बुद्ऋ सब्ध का क्य आर्थ है तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number b. एक ग्यान संपन वेक्ति दोस्तो बुद्ध सब्ध का क्या आर्थ है एक ग्यान संपन्द वेक्ति नेक्स्ट कुशन है गोतम बुद की माता कौन थी तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number E, माया देवी दोस्तो गोतम बुद की माता कौन थी माया देवी थी चले दोस्तो अब हम देख लेते हैं गोतम बुद की family के बारे में दोस्तो जो गोतम बुद थी इनके पिता का नाम था सुदोधन इनकी माता का नाम था माया देवी दोस्तो जब गोतम बुद का जन्व हुआ था उसके साथ दिन बाद ही इनकी माता का दियान्त हो गया था उसके बाद इनका जो पालन पोसन है उनकी स्वतलिमा था परजापति गोत्मे ने किया था इनकी पत्ने का नाम क्या था गोत्म बुद्ध की यसोद्रा और इनके बेटा हुआ था उनका नाम था राहूल ये भी आपको याद रखना है ये फेक्ट आपके एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टन्ट है गोत्म बुद्ध का बच्पन का नाम क्या था दोस्तों ये भी प्रश्ण काई बार एक्जाम में रेपिट हुआ है तो दोस्तों गोत्म बुद्ध का बच्पन का नाम था सिदार्थ बिना अंजल गरेंड किये 6 वर्ष की कटिन तपश्या के बाद 35 वर्ष के आयू में वैसा की पुन्यमा के रात निरंजराई जिसे वर्तमान में फल्गो नदी की किनारे पिपल वरक्ष के नीचे सिदार्थ को जो ग्यान है वो प्राप्थ हुआ था ग्यान प्राप्ति के बाद सिदार्थ है वो क्या है बुद्ध के नाम से जाने गए दोस्तों गोतम बुद्ध का जो बच्पन का नाम था वो था सिदार्थ सिदार्थ को ग्यान प्राप्थ हुआ उसके बाद है वो क्या के लाई बुद्ध के लाई और जहां उन्हें ग्यान प्राप्त हुआ वह अस्तान क्या कहलाया बुद गया नेक्स कुछन है गोतम बुद ने पर्थम जो उपदे से वो का दिया तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपसे नमबर भी सारनात में ये भी प्रश्ण काई बार एकजामें पूचे गया है तो दोस्तों गोतम बुद ने ज सारनात में बुद का पर्थम उपदेश क्या कहलाता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपसे नमबर सी ध्रम चक्र प्रवतन ये कहलाता है सारनात में बुद का पर्थम उपदेश सिद्धार्त ने 29 वर्ष की अवस्ता में गरत्या किया जिसे बौत ध्रम में क्या कहा जात और इस गटना को बहुत द्रम में महापरी निर्वान है कहते हैं ये भी आपको याद रखना है नेक्स्ट कुशन है गोतम बुद्ध का पर्थम गुरु कौन था तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपसर नमर सी आलार कलाम दोस्तों आलार कलाम ये गोतम बुद्ध की पर्थम नेक्स्ट कुशन है गोतम बुद्ध की मृत्व है ये कहा हुई थी तो ये काफी जादा इंप्रण के लिए काई बार एक्जाम में रेपीट हुआ है तो जोस्तों गोतम बुद्ध की जो मृत्व है यह हुई थी कुसी नगर में जिसका सही आंसर हो जाएगा आपसाइगा बड़ी बुद्ध की मिर्त्यू असे वर्स के अवस्ता में 483 सापूर में कुसे नगर में हुई थी और इस गटना को बहुत ध्रम में महापरिय निर्वान है वो का गया है तो यह काफी जाधा इमपोटेंटе आपकी एक जाम के लिए नेक्श्च कुछ्छनन है बुद्ध को ग्ञान की प्राप्ती किस व्रक्ष के नीचे हुई तो इसका सही आंसर होजाएगा आप सिन atención है पीपल के व्रक्ष के नीचे बुद्ध को ग्हान की प्राप्ती और इस म्लच के बांत क्या कै सिदार्थ को ग्यान के प्राप्ति किस नदी के किनारे हुई तो इसका सही आंसर हो जाएगा आप्शन नमबर डी निरंजना नदी जिसे बरतमान में फल्कु नदी के नाम से भी जाना जाता है तो जो सिदार्थ है इन्हें ग्यान की प्राप्ति है वो निरंजना नदी के किन किसका द्रम करने तोह सही आंसर हो जाएगा अप्सन नंबर सी बहुत का दोस्तों बहुत का यांनि बहुत का कर द्रम करें वह तुट तो यहां तरी पीटक स्वाइब कॉसें मैं और भीत 혹시 तुट झारबिक एवह कौन कौन से दो नेक्स्ट कुशन है बहुत गरंथ पीटको की जो रचना है वो किस बासा में की गए थी जो पीटक है उनकी जो रचना है वो किस बासा में की गए थी तो पाली बासा में की गए थी तो इसका सही आंसर हो जाएगा आप्सन नमर बी नेक्स्ट कुशन है बौध द्रम और जैन द्रम दोनों के जो उपदे से वो किसके सासनकाल में दे गए थे तो इसका सही आंसर हो जाएगा अप्सट नमर ए बिम्बी सार के सासनकाल में बौध द्रम और जैन द्रम के जो उपदे से वो दे गए थे next question है बौत द्रम जो ग्रेंड करने वाली पर्थम माईला है वो कौन थी तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D महापरजापती गोत्मी दोस्तों बौत द्रम ग्रेंड करने वाली जो पहली माईला थी वो थी महापरजापती गोत्मी next question है बुद के ग्रेतिया का जो परतिक है उसका सही आंसर हो जाएगा option number E गोडा दोस्तों बुद के ग्रेतिया का परतिक है गोडा जन्म का जो परतिक है वो है कमल एउन सांड ग्रेतिया का परतिक है गोडा ज्यान का परतिक है पीपल यानि बोधिवरक्स निर्वान का प्रतिक है पज चीन और मिर्त्यू का प्रतिक है इस्तूप यह आपको याद रखना है यह सभी जो प्रतिक चीन है यह आपको याद रखना है नेक्स्ट क्यूशन है बुद्ध के अनुयाई कितने भागों में विवाजित थे तो इसका सही आंसर हो जाएगा आप्सन नमर से उप्युक दोनों दस्तों बिक्सु और उपासक यह दो अनुयाई बटे होए थे बुद्ध के बिक्सुक बहुत द्रम के परचार के लिए जि अनुयाई तो इसका सही आंसर हो जाएगा आप्सन मर डी वेसाक पुन्नीमा दोस्तों बोद्ध का जो सबसे पवित्र तोवार है वो है वेसाक पुन्निमा बौदो का सबसे पवित्र तुआहर वैसाक पुन्णिमा है जिसे बुद्ध पुन्णिमा के नाम से भी जना जाता है इसका महत्व इसलिए है क्योंकि बुद्ध पुन्णिमा का दिन ही बुद्ध का जो जन्म है वो भी हुआ था ग्यान की प्राप्ति भी हुई थी और महा निर्वान की प्राप्ति ये हुई थी इसलिए बौदो का जो सबसे पवित्र तुवाहर है वो है वैसाक पुन्डिमा नेक्स कुशन है प्रथम बहुत संगिती का जो आयोजन है ये कहा क्या गया तो इसका सही आंसर हो जाएगा काल में वैसालि में आयोजोत क्या गया था दियतियं हो गई ये त्री पह फेजगती 295 इसापुर में शौग के क まने कॉनड़만 में याद रखनी है पहले जो है है जात्सदूर के सहसन कान में की गई थी राजगरह में देटे की गई थी ति तरीति जो बहुत संगती है यह असो के सासन काल में पाटली पुत्र में आयुजित की गए थी यह आपको याद रखना है चरू याद रखने हैं चतुर्थ बहुत संगती के बाद बहुत द्रम है वो किन दो भागों में विवाजित हो गया तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपसन नमबर C, A और B दोनों दोस्तो चतुर्थ बहुत संगती के बाद जो बहुत द्रम है वो दो भागों में विवाजित हो गया था हिन यान और कि गोतमबु ने जो सबसे ज़्याद जो उपदेश है वो कौसल देश की राजदानी सरावस्ति में यह वह दिये थे यह आपको याद रखना है नेक्श कुछन है असोका राम वियार है यह का इस्तित है तो इसका सही आंसर हो जाएगा अप्शन नमर सी पाटली पुत्र में दोस्तो असोका राम वियार है यह पाटली पुत्र में इस्तित है नेक्श कुछन है बहुत द्रम का प्रम लक्षी क्या है तो इसका सही आंसर हो जाएगा अप्शन नमर ए निर्वान दोस्तो बहुत द्रम का प्रम लक्षी है वो है क्या है निर्वान है जिसका अर्था होत जो सिटापना है ये का की गए ती इस का सही आंसर हो जाएगा ठीच बास नमरीstyle सॉलिठ गुत आ इसकी जो उसंग कीगे ती नेक्शности ने बहुत की वह स्थापना है हो गोतम बुद ने की लेकिन जहें दुर स्वमी को बताते हैं दोस्तों माविट स्वामी जैंद्रम के 24 वी तेतकर थे और जो जैंद्रम की जो इस्तापना है रिसव देव यानि आदिनात ने की थी यह आपको याद रखना है दोस्ते एक प्रश्ण आपके लिए है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है प्रश्ण है गोतम बुद का जो जन में यह का हुआ था आपके पास चार आप्शन है चार आप्शन मैंसे एक आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए जय हिंद, जय भारत